हाय एवरीवन, आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ अरबी मसाला की रेसिपी, जिसे हम लथपथ ग्रेवी में बनाएंगे। इसे आप सूखा भी बना सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए हम आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो ये सुपर टेस्टी अरबी मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ 500 ग्राम अरबी लिए हैं। तो मैंने यहाँ इस अरबी को धोया नहीं है, पहले हम इसके छिलके को निकालेंगे, उसके बाद ही हम इसको धो करके साफ़ करेंगे अच्छे से, ताकि जितने भी जो इस पे रेत और मिट्टी लगी हो वो अच्छे से क्लीन हो जाए। तो देखिए इस तरीके से हम चाकू की मदद से छिलके को अच्छे से छील लेंगे और इसका छिलका बहुत ही आसानी से निकल आता है। आप इसे बिल्कुल इस तरीके से अच्छे से छील लें। तो देखिए मैंने यहाँ सभी छिलकों को अच्छे से छील लिया है और इसे साफ़ पानी से अच्छे से क्लीन कर लिया है। ये आप देख सकते हैं कितने ये क्लीन दिख रहे हैं। तो चलिए अब हम इसे काट लेते हैं। तो मैंने यहाँ इसके पीसेस को ना ही ज़्यादा छोटा और ना ही ज़्यादा बड़े में काटा है। ये आप देख सकते हैं, ये medium size के मैंने काटा है। आपको इसे जैसे शेप में काटना हो आप इसे वैसे काट लें। तो देखिए मैंने यहाँ सभी को अच्छे से कट कर लिया है, ये देखिए। तो चलिए अब इसकी बनाने की प्रोसेस में चलते हैं। तो सबसे पहले हम इस अरबी को फ्राई करेंगे। तो उसके लिए हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और चार से पाँच बड़ी चम्मच इसमें हम तेल डालेंगे। आप थोड़ा सा तेल इसमें ज़्यादा डालें क्योंकि हमें इस अरबी को एकदम अच्छे से फ्राई करना है। यहाँ हम इसे थोड़ा डीप फ्राई करेंगे ताकि जो अरबी है वो अच्छे से पके। वैसे तो इसे बॉईल करके भी बनाते हैं, लेकिन आप मेरे इस तरीके से इसे फ्राई करके ज़रूर बनाएं। ये बहुत ही टेस्टी बनेगा और इसे फ्राई करके बनाने से क्या होगा, सब्जी में काफ़ी अच्छा सौंधापन टेस्ट आएगा। और हमें यहाँ इसे करीब सात से आठ मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है, जब तक कि ये अच्छे से फ्राई होकर पक ना जाए। तो देखिए ऐसा गोल्डन कलर आना चाहिए। ये देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट है, इससे ज़्यादा आप बिल्कुल इसे फ्राई ना करें। तो अब हम इसे एक छलनी पे निकाल लेंगे, सारे ऑयल को छान लेंगे इस पर। और इसे एक प्लेट में निकालने के बाद हम इसे साइड में रखकर इसकी ग्रेवी बनाने की तरफ चलेंगे। तो यहाँ जो कढ़ाई में तेल बचा था मैंने उतना ही तेल लिया है और इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा, दो तेज़पत्ता और तीन सूखी लाल मिर्च डालकर हम इसे कुछ सेकंड के लिए पकाएंगे। और साथ ही हम इसमें दो से तीन medium size के एकदम बारीक से काट लेंगे प्याज को और फिर हम इसमें डालकर इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हम प्याज को भुनेंगे। आप प्याज को जितना अच्छे से फ्राई करेंगे सब्ज़ी उतनी ही अच्छी बनेगी।
तो देखिए, मुझे यहाँ इसे फ्राई करते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। ये आप देख सकते हैं, इसमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। तो इस स्टेज पे अब हम दो बड़ी चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर इसे हम अच्छे से पकाएंगे जब तक इसका कच्चापन ना निकल जाए। तो देखिए, मुझे यहाँ इसे फ्राई करते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। उसके बाद हम इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर डालकर हम इसे अच्छे से मिलाकर इसे पकाएंगे। मसालों को हमें बिल्कुल अच्छे से पकाना है, तभी हमारी जो सब्जी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मुझे यहाँ मसालों को पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम फ्राई किए हुए अरबी को डालेंगे और अच्छे से इसे मिलाएंगे और लगातार चलाते हुए इसे हम फ्राई करेंगे। यहाँ अरबी लगभग 90% पक चुकी है क्योंकि हमने इसे अच्छे से फ्राई किया था, तो इसे ज़्यादा पकाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो बस मसालों में हम अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम इसमें एक बड़ी चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। इसे डालने से फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा। तो अगर आपके पास हो तो आप इसे ज़रूर से डालें। और इसे मिलाने के बाद हम इसे ढककर तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे। तो देखिए, मुझे यहाँ इसे पकाते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब उसके बाद हम इसकी ढक्कन को हटा के इसे अच्छे से चलाएंगे। ये सब्ज़ी बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। अगर आप चाहें तो आप इसे ऐसे सूखा भी खा सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ थोड़ा सा लतपत इसे ग्रेवी रखना है तो मैंने यहाँ एक कप पानी डाला है। और पानी डालने के बाद साथ ही हम एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे। नमक हमने अरबी को फ्राई करते हुए भी डाला था, तो आप इसे हिसाब से ही डालें। और मैं यहाँ एक अरबी को इसे कट करके दिखा रही हूँ कि ये कितना अच्छे से पका है। ये देखिए, ये कितना सॉफ्टली कट हो गया। तो अब हम लास्ट में इसे बिल्कुल मसालेदार बनाने के लिए हम इसमें एक छोटी चम्मच Garam Masala Powder डालकर इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ आप गरम मसाला लास्ट में ही डालें, लास्ट में डालने से सब्जी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो अब हम इसे ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि गरम मसाला का फ्लेवर सब्जी में बहुत अच्छा आ जाए। तो देखिए, दो मिनट बाद मैंने ढक्कन को हटाया है। इसकी कलर को आप देख सकते हैं, ये कितना परफेक्ट आया है। तो लीजिए, हमारा अरबी का सब्जी पूरी तरीके से बनकर रेडी है। तो चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो आप इस अरबी मसाले की सब्जी को रोटी, चावल किसी के साथ भी सर्व कीजिए, ये सबके साथ बहुत अच्छा लगेगा। इसे बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। आप मेरे तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आप मेरे इस तरीके से अरबी मसाले की सब्जी को बनाएंगे तो यकीन मानिए आप बिल्कुल इसी तरीके से हर बार बनाना पसंद करेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरी वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। और फ्रेंड्स, आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ न्यू वीडियो में।